हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर धनंजय चव्हाण, dermatologist, कॉस्मेटोलॉजिस्ट और hair transplant surgeon, clear skin and HairMD Pune. भाइयों और बहनों, मेरे कई पेशेंट मुझसे पूछते हैं कि क्या वे अपने गंजेपन या हेयर लॉस के लिए मेल पैटर्न बाल्डनेस या फीमेल पैटर्न बाल्डनेस को ट्रीट करने के लिए castor oil जैसी होम रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। क्या castor oil से हेयर लोस्स कम हो सकता है, क्योंकि ये इतनी इफेक्टिव है क्या ट्रीटमेंट? ऐसे कई सारे सवाल मुझे पूछे गए हैं, पूछते हैं। देखिए, castor oil एक बहुत ही ओल्ड रेमेडी है जो बहुत सारे लोगों ने ट्राई की है, कोशिश की है तो और सालों से ये चलती आ रही है। हमारे आज के इस वीडियो में हम castor oil और हेयर ग्रोथ इस विषय पर चर्चा करने वाले हैं। castor oil कैसे बनता है, इसे कैसे इस्तेमाल करते हैं और क्या ये रियली फायदेमंद है या नहीं, इन सब सवालों का जवाब आज मैं देने की आपको कोशिश कर रहा हूं। देखिए, नए बाल ग्रो होना और पुराने बाल झड़ना ये हमारे हेयर ग्रोथ साइकिल का ही एक हिस्सा है। बहुत बार हमने हेयर ग्रोथ साइकिल सुनी है, लेकिन कभी-कभी कुछ इन्फेक्शन की वजह से या स्ट्रेस की वजह से, न्यूट्रिशनल डिफिशिएंसी या फिर जेनेटिक्स और हार्मोन की वजह से एक्सेस हेयर लॉस हो सकता है। बहुत सारे रीजन है एक्सेस हेयर लॉस। और आजकल 25, 30 और 35 साल की एज में ही इवन यंगर लोगों में ये एक्सेस हेयर लॉस होना शुरू हो गया है। और हम, हम में से कई सारे लोग इस हेयर लॉस को कम करने के लिए पहले कुछ ना कुछ घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल करते हैं, होम रेमेडीज करते हैं और यूज करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि aloe vera, onion juice, lemon juice, अंडे और अलग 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 प्रकार के ऑयल। उनमें से एक ही रेमेडी है या एक ही ऑयल है castor oil, जिसका इस्तेमाल आमतौर पर किया जाता है। स्पेशली इंडिया में castor oil का इस्तेमाल हेयर लॉस और हेयर डिसऑर्डर के लिए बहुत सालों से हो रहा है। पुराने समय में castor oil का इस्तेमाल स्किन या स्काल्प को ठंडा रखने के लिए भी वो लोग करते थे और आज भी इसका इस्तेमाल स्किन या हेयर को हेल्दी रखने के लिए, ट्रीट करने के लिए बहुत सारे लोग करते हैं। तो आइए इस होम रेमेडी के बारे में और जानने की हम लोग कोशिश करते हैं और समझते हैं कि क्या ये हमारे बालों की ग्रोथ में कुछ रोल निभाता है या नहीं, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं रोल निभा पाता या क्यों नहीं ऑल हेयर लॉस में ये उपयुक्त रहता। castor oil एक नेचुरल और इनएक्सपेंसिव ऑयल है जो हमें आसानी से मिल सकता है, इसका इस्तेमाल करना भी आसान है, लेकिन castor oil इफेक्टिव क्यों माना जाता है, आइए देखते हैं। castor oil यानी अरंडी या एरंडेल तेल को रिसिनस क्यूमिनिस प्लांट के सीड्स से एक्सट्रैक्ट करके बनाया जाता है। इन सीड को कैस्ट्रोबिन के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें रिसिन नाम का एक टॉक्सिक एंजाइम रहता है। लेकिन castor oil बनाने की प्रोसेस में ये डीएक्टिवेट हो जाता है और हमें इससे सेफली इस्तेमाल कर सकते हैं और ये ऑयल फिर सेफ बन जाता है। castor oil के कई सारे इंडस्ट्रियल फार्मास्यूटिकल यूजेस तो है ही, लेकिन इसके कुछ मेडिकल यूजेस भी है जो हम castor oil यूज करते हैं बहुत सारे कंडीशन में। castor oil में ऐसे कई सारे एलिमेंट्स मौजूद होते हैं जो हमारे स्काल्प और बालों की हेल्थ को अच्छा रखने में जरूर मदद करते हैं। castor oil में ricinoleic acid, omega six, omega nine fatty acids रहते हैं, विटामिन ई और मिनरल जैसे इंग्रेडिएंट्स है जो हेयर लॉस रोकने के लिए कुछ हद तक मदद कर सकते हैं। अब हम जानेंगे castor oil को अप्लाई कैसे करते हैं लोग, बहुत सारे लोग करते हैं, इसका इस्तेमाल कैसे हो जाता है, इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेंगे। हमारे बालों की ग्रोथ को बूस्ट करने के लिए, यानी बालों को तेजी से बढ़ने के लिए आमतौर पर अनरिफाइंड ऑर्गेनिक castor oil का इस्तेमाल करने की हमें सलाह दी जाती है। बहुत सारे लोग बताते हैं और लेके जाओ करके बोलते हैं। जमैकन ब्लैक castor oil बहुत इफेक्टिव है और one of the best oil ये माना जाता है, पर इसके पंजेंट स्मेल या तीखी गंध या स्ट्रॉन्ग स्मेल की वजह से कुछ लोगों को ये पसंद नहीं है और वे इसका इस्तेमाल नहीं करते। हफ्ते में कम से कम दो बार इस ऑयल का इस्तेमाल करना आपके लिए कुछ हद तक फायदेमंद साबित हो सकता है, ऐसे बहुत सारे पेशेंट ने बताया। ये ऑयल बहुत थिक होता है, इसकी कुछ बूंदें भी अच्छे से काम करते हैं। आप इस ऑयल को गीले बालों पर भी लगा सकते हो, बहुत थोड़ा लेने की जरूरत है। castor oil को थोड़ा गर्म करके फिर स्काल्प और बालों को लगाने से, उसे स्काल्प की स्किन को मसाज करने से भी अच्छे रिजल्ट्स कुछ लोगों में मिल सकते हैं। आप castor oil के साथ रोजमेरी या पेपरमिंट ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे अधिक फायदा हो सकता है। अब वीडियो के इस हिस्से में हम ये जानेंगे कि castor oil कैसे काम करता है और इससे क्या फायदा होता है। देखिए, जब आप castor oil के साथ अपने स्काल्प को मसाज करते हैं तो बालों के जो रूट्स रहते हैं उसमें ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने लगता है, वासोडायलेटेशन होता है, जिससे बाल और भी लंबे और मजबूत हो जाने के चांसेस है। मसाज से ब्लड सप्लाई इंक्रीज होने से ये सब कुछ होने की शक्यता है। castor oil में कुछ एंटीफंगल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होती है जो बालों में माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को कुछ हद तक रोक सकते हैं। इससे रिंगवर्म इन्फेक्शन या फॉलिकुलाइटिस जैसे प्रॉब्लम भी कम होने के आसार है। इससे आपके स्काल्प का मॉइस्चर भी बना रहता है और आपका स्काल्प हेल्दी बना रहने में मदद होती है। castor oil का इस्तेमाल करने से आपके बालों के स्प्लिट एंड भी कम हो सकते हैं कुछ हद तक और आपके बाल हेल्दी भी बनने लगते हैं। castor oil आपके डैमेज हुए बालों को रिपेयर करने में मदद करता है, यानी ऊपर से कंडीशनर का अच्छा काम करता है। castor oil एक अच्छा कंडीशनर है। कुछ लोगों के बाल बहुत ही रफ हो जाते हैं, इन लोगों में castor oil का इस्तेमाल करने से बाल थोड़े सॉफ्ट बन जाते हैं। कुछ लोगों को डैंड्रफ की परेशानी होती है, ये स्काल्प की एक कॉमन कंडीशन होती है। डैंड्रफ तो हर एक को होने की आशंका है। डैंड्रफ की समस्या के लिए भी castor oil बहुत फायदेमंद हो सकता है, साबित हो सकता है। ये स्काल्प की ड्राई और इरिटेटेड स्किन को सिंपल मॉइस्चर करता है और उसे ठंडा रखने में मदद करते हैं। वो ठंडा ठंडा वाला एडवर्टाइज देखिए आप। castor oil स्काल्प में फ्लेक्स को कम करने में भी मदद करता है। इसके anti inflammatory properties, seborrhoeic dermatitis से होने वाले डैंड्रफ को, स्केल्स को भी ये ट्रीट करने के लिए कुछ हद तक इफेक्टिव है। बालों को castor oil लगाने से हेयर शाफ्ट लुब्रिकेट होने में मदद हो सकती है, लुब्रिकेशन हो सकता है उसका, जिससे आपके बालों की फ्लेक्सिबिलिटी थोड़ी फार बढ़ने लगती है और बालों के ब्रेकेज के चांसेस भी घटने घटते हैं कुछ लोगों में। इसमें रिसिनोलिक एसिड नाम का मेजर एलिमेंट होता है जो हमारे बालों को और स्काल्प को अच्छी तरह से मॉइस्चर करता है। इतना ही सिंपल ध्यान में रखें। इस ऑयल में एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो बालों को स्मूथ और शाइनी बना सकते हैं कुछ हद तक, बालों को फ्रीजी बनने से रोक सकते हैं। This is natural thing, natural remedy you can say. इससे बालों को नेचुरल कलर भी कुछ हद तक मिलता है। castor oil का इस्तेमाल करने के इतने सारे फायदे हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसका पंजंट स्मेल जरा भी पसंद नहीं है क्योंकि वो बहुत स्मेल आता है। आप जरा लगा के देखिए, ये स्मेल दो या तीन वॉश में फिर जाता है, इमीडिएट जाता नहीं। कई बार लोग हमसे ये भी पूछते हैं कि क्या वे एंड्रोजेनेटिक हेयर लॉस में, गंजेपन में castor oil का इस्तेमाल कर सकते हैं क्या, क्योंकि इतने सारे यूज है तो उसमें भी हेयर लॉस कम करेगा। जो लोग एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया से सफ़र कर रहे हैं, गंजेपन से सफ़र कर रहे हैं, उनमें castor oil hair growth को स्टिमुलेट जरा भी नहीं करता। डीएचटी यानी डायहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन हार्मोन का जो हेयर पे एक्शन होता है उससे ब्लॉक castor oil नहीं करता। हेयर और स्काल्प का एनवायरनमेंट सिर्फ अच्छे रखने में मदद करता है।
लेकिन शायद हेयर लॉस को कुछ हद तक कम करने में इसका रोल हो सकता है, टूटने में या कंडीशन करके। गंजे लोगों में स्काल्प में प्रोस्टाग्लैंडिन डी टू नाम का एलिमेंट डोमिनेंटली प्रेजेंट रहता है, जिसे रोकने के लिए कुछ हद तक castor oil मदद कर सकता है, पर ये सब एक्शन हेयर लॉस या बाल्डनेस प्रिवेंट करने में काफी नहीं है। कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशन में या कुछ ड्रग मेडिसिन की वजह से या chronic stress, nutritional deficiency, even crash dieting की वजह से जो हेयर लॉस होता है, जिसे हम टीलोजन इफलवियम कहते हैं, उसे कैस्टर, castor oil कम करने की कोशिश करता है। Diabetes, heart problem, cholesterol problem के लिए जो मेडिसिन रहते हैं या कुछ प्रेगनेंसी वाले पिल लेते हैं, उससे हेयर लॉस हो सकता है। ऐसे सिचुएशन में डॉक्टर को कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ castor oil लगा के ये सब हेयर लॉस ठहरते नहीं, ये प्रॉब्लम पैथोलॉजिकल प्रॉब्लम होते हैं। यहाँ होने वाले हेयर लॉस को कंट्रोल करने के लिए castor oil, castor oil से कोई फायदा नहीं होगा, इसलिए इस पैथोलॉजिकल कंडीशन और हेयर लॉस का सही इलाज करना इंपॉर्टेंट है। ओनली हेयर को अच्छा बनाने का काम ये करेगा, हेयर लॉस नहीं कम करेगा। एक बात जरूर ध्यान में रखिए, castor oil का इस्तेमाल दवाइयाँ समझ के न करे। ये एक होम रेमेडी है, घरेलू नुस्खे है जो फर्स्ट एड समझ के यूज किया जा सकता है, न कि main line of hair loss की ट्रीटमेंट। हर रोज 50 से 100 बाल का झड़ना बहुत ही नॉर्मल है, लेकिन अगर आपको इससे भी ज़्यादा हेयर लॉस हो रहा है, आपको बाल्डनेस के साइन दिखने लगे हैं, एक्सेस झड़ने वाले बाल जो आपको नहाते समय या बिस्तर पे, पिलो पे, शैम्पू करते हुए, हाथ पे, फर्श पर कंघी करते वक्त दिखाई दे रहे हैं, thinning of hair, shortening of hair हो रहा है, तो इस होम रेमेडी का इस्तेमाल as a long term treatment समझकर कृपया न करें। ऐसे हेयर लॉस के लिए Medical Treatment ही रिकमेंड मैं करूंगा। इन ट्रीटमेंट में कुछ थेरेपीज है, जैसे कि platelet rich plasma therapy, mesotherapy, low level light therapy, derma roller और मिनॉक्सिडिल, फिनास्ट्राइड जैसी दवाइयाँ, विटामिन सप्लीमेंट, ये सारे ट्रीटमेंट्स टाइम टेस्टेड है और साइंटिफिकली प्रूवन है। ऐसे केसेस में आपको पहले dermatologist डॉक्टर से कंसल्ट करना जरूरी है गंजेपन के इसमें या हेयर लॉस में। सारे होम रेमेडीज में से castor oil इफेक्टिव माना गया है और शायद कुछ लोगों में ये यूज करने से कुछ रिजल्ट्स भी दिखे होंगे, लेकिन इसका कुछ साइंटिफिक प्रूफ नहीं है। Castor oil के इफेक्टिवनेस या रिजल्ट्स के बारे में कोई भी बड़े क्लिनिकल टेस्ट या ट्रायल्स नहीं हुए हैं। इसलिए मैं, मेरी आपको यही सलाह होगी कि आप castor oil को ट्राई कर सकते हो एज अ फर्स्ट एड, या सपोर्टिव ट्रीटमेंट। लेकिन इससे हेयर लॉस को कम करने के लिए या हेयर ग्रोथ करने के लिए मेन ट्रीटमेंट की तरह से या सोलो ट्रीटमेंट मत इस्तेमाल करना। ये ट्रीटमेंट करते करते पूरे बाल जाएंगे, गंजे बन जाएंगे, बाल ही नहीं रहेंगे। सी, अगर इससे यूज करने के बाद आपको ऐसा लगे कि आपका हेयर लॉस बढ़ रहा है या हेयर लॉस कम नहीं हो रहा है या बाल्डनेस ही हो रहा है या आपको कोई भी अनयूजुअल साइंस अगर दिखाई दे castor oil यूज करने के बाद, तो इसे इस्तेमाल करना तुरंत बंद कीजिए। देखिए, अंत में as a dermatologist, as a trichologist, castor oil के बारे में जो जानकारी है वो मैंने आपको जरूर दी है, जरूर दूंगा, आपके क्वेश्चन भी आंसर करने की कोशिश करूंगा। लेकिन हेयर लॉस को ट्रीट करने के लिए या हेयर ग्रोथ करने के लिए मैं आपको साइंटिफिकली प्रूवन Medical Treatment ही रिकमेंड करूंगा, castor oil रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं आशा रखता हूं कि आपको castor oil और हेयर ग्रोथ के बारे में कुछ तो इंफॉर्मेशन मिली हो। अगर आपके castor oil के बारे में और कोई भी सवाल है या हेयर लॉस के बारे में सवाल है तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं और मेरी टीम आपके सवालों का जवाब देने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे। हमारी वेबसाइट है W W W dot HairMD India dot com, उसे भी आप विजिट कर सकते हो। भाइयों और बहनों, यह एक एजुकेशनल वीडियो है, इसलिए कोई भी प्रोसीजर करने से या दवाइयाँ लेने से पहले आपको आपके डॉक्टर से कंसल्ट करना जरूरी है। dermatologist को कंसल्ट करो। देखिए, अगर इस वीडियो से आपको किसी भी फ्रेंड को या फैमिली मेंबर को आपके फायदा होगा तो ये वीडियो आप उन्हें जरूर शेयर कीजिए। अगर अच्छी लगे इन्फॉर्मेशन तो शेयर करिए। हेयर के टॉपिक्स पर हर रोज एजुकेशनल और ऑथेंटिक टिप पाने के लिए आप हमारे Facebook group the healthy hair network इसे भी ज्वाइन कर सकते हो। इवन इंस्टाग्राम पर भी हम HairMD अंडरस्कोर इंडिया के नाम से है, जहां हम टिप्स, एजुकेशनल जानकारी और ऐसे बहुत सी चीजें शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो जरूर देखिए और कुछ सुझाव भी हमें दे दीजिए। स्किन से रिलेटेड भी जानकारी पाने के लिए आप हमारे दूसरा यूट्यूब चैनल है clear skin laser skin and hair clinic, उसे भी जरूर देखिए। होम रेमेडीज को, घरेलू नुस्खों को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना चाहिए। डॉक्टर से ही सही Medical Treatment लेनी है, प्रिकॉशंस लेनी है, ताकि इससे कोई भी साइड इफेक्ट ना हो। मैं आशा रखता हूं कि आप castor oil को हेयर लॉस को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे और आपके डॉक्टर के पास जाके सही कंसल्टेशन और ट्रीटमेंट लेंगे और अपना हेयर लॉस बेस्ट वे में ट्रीट करेंगे। ऑल द बेस्ट, धन्यवाद, बाय।